मैं हूँ OnePlus Nord CE 3 5G। जो लोग मुझे पसंद करते हैं वो सब्सक्राइब करें।
मैं हूँ nothing phone 1। जो लोग मुझे पसंद करते हैं वो लाइक करें। देखते हैं आज कौन विनर होता है।
और गाइस, जब तक हमारी लड़ाई हो रही है आप कमेंट करके बताओ कौन विनर होगा और एंड तक देखना कौन विनर होता है।
हाँ, वो देख कर ही जाएंगे। हम अपनी लड़ाई शुरू करते हैं। चलिए पहले बात करते हैं इनके लॉन्च डेट की।
मैं लॉन्च हुआ था 6 जुलाई 2023 को और तू?
मैं लॉन्च हुआ था 13 जुलाई 2022 को। अब बात करते हैं इनकी बॉडी की।
मेरा लेंथ 162.7, मेरा विड्थ आता है 75.5 और तेरा?
मेरा लेंथ 159.2, मेरा विड्थ आता है 75.8।
मेरा वेट आता है 184 ग्राम, मेरा थिकनेस आता है 8.2 मिलीमीटर्स और तेरा कितना है?
मेरा वेट आता है 193.5 ग्राम। मेरा थिकनेस आता है 8.3 मिलीमीटर्स।
मैं आता हूँ हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ और तू?
मैं आता हूँ डुअल सिम स्लॉट के साथ।
मेरा बैक पैनल प्लास्टिक बैग के साथ और तेरा?
मैं आता हूँ ग्लास बैक के साथ और मेरे बैक पैनल में ग्लिफ लाइट मिल जाती है।
अरे यार, चलो ठीक है।
एक पॉइंट मुझे मिलता है।
मेरा वाटर रेजिस्टेंट नहीं आता, तेरा आता है क्या?
हाँ, मेरा वाटर रेजिस्टेंट आता है IP53। अब बात करते हैं इनकी डिस्प्ले के बारे में।
मेरा डिस्प्ले साइज आता है 6.7 इंच और तेरा कितना आता है?
मेरा डिस्प्ले साइज आता है 6.55 इंच।
मेरा डिस्प्ले टाइप है fluid AMOLED, 1B colours, HDR10+। तेरा बता।
मेरा डिस्प्ले टाइप है OLED, 1B colours, HDR10+।
मेरा रिफ्रेश रेट आता है 120 हर्ट्ज। तेरा कितना है?
मेरा भी रिफ्रेश रेट आता है 120 हर्ट्ज।
मैं आता हूँ 950 निट्स ब्राइटनेस के साथ। तेरा बता।
मैं आता हूँ 1200 निट्स ब्राइटनेस के साथ।
मेरा रेजोल्यूशन आता है 1080 x 2412 FHD+ के साथ।
मेरा रेजोल्यूशन आता है 1080 x 2400 FHD+ के साथ।
मेरा स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आता है 87.9%।
मेरा स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आता है 85.8%।
मैं आता हूँ 394 पिक्सल पर इंच के साथ।
मैं आता हूँ 402 पिक्सल पर इंच के साथ। अब बात करते हैं इनकी स्पेसिफिकेशन के बारे में।
मैं आता हूँ स्नैपड्रैगन 782G 6 nanometers.
मैं आता हूँ स्नैपड्रैगन 778G plus 6 nanometers.
मेरा CPU आता है 2.7 गीगाहर्ट्ज़ पर।
मेरा CPU आता है 2.5 गीगाहर्ट्ज़ पर।
मेरा AnTuTu score आता है 392,543 और तेरा कितना आता है?
मेरा AnTuTu score आता है 596,815। अब बात करते हैं OS and UI की।
मेरा OS आता है Android 13 Oxygen OS 13.1।
मेरा OS आता है Android 13 Nothing OS 1.5.3।
मेरा RAM type है LPDDR4X और UFS 3.1।
मेरा RAM type है LPDDR5 और UFS 3.1।
मैं आता हूँ माइक्रोस DXC card slot के साथ और तू?
मेरा कार्ड स्लॉट किधर है? अरे नथिंग वालों ने दिया ही नहीं।
एक पॉइंट मेरा।
चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं।
अब बात करते हैं इनके मेन कैमरा के बारे में।
मेरा मेन कैमरा आता है 50 megapixel f1.8 24 mm wide, 8 megapixel f2.2 112 degree ultra wide, 2 megapixel f2.4 macro, video 4K at 30 FPS तक। और अब तेरा बता।
मेरा मेन कैमरा आता है 50 megapixel f1.9 24 mm wide PDAF OIS, 50 megapixel f2.2 114 degrees ultra wide, video 4K at 30 FPS तक। सेल्फी कैमरा,
मेरा सेल्फी कैमरा आता है 16 मेगापिक्सल f2.4 24 mm wide. और तेरा कितना है?
मेरा सेल्फी कैमरा आता है 16 मेगापिक्सल f2.5 wide. अब बात करते हैं बैटरी की।
मेरी बैटरी आती है 5000 मिली एम्प आवर्स और 80 वाट चार्जिंग।
मेरी बैटरी आती है 4500 मिली एम्प आवर्स और 33 वाट चार्जिंग।
मैं आता हूँ।
अरे रुको, पिक्चर अभी बाकी है।
अरे क्या बाकी रह गया?
15 what wireless और 5 what reverse wireless. मिल गया ना एक पॉइंट।
अरे यार आज तो मैं हार जाऊंगा।
अब कनेक्टिविटी,
मैं आता हूँ 8 5G bands के साथ। और तू?
मैं आता हूँ 12 5G bands के, तुमसे 4 बैंड्स ज्यादा।
चलो ठीक है, मैं NFC, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1 के साथ आता हूँ। और तू?
मैं भी NFC, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1 के साथ आता हूँ। अब देखते हैं पोर्ट्स।
मेरा 3.5 मिलीमीटर जैक नहीं आता, तेरा आता है क्या?
मेरा भी नहीं आता।
मैं स्टेरियो स्पीकर्स के साथ आता हूँ। और तू बता।
मैं भी स्टेरियो स्पीकर्स के साथ आता हूँ। और लास्ट में सेंसर के बारे में,
मेरी सिक्योरिटी में फेस अनलॉक और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। और तेरे में आता है क्या?
मेरे सिक्योरिटी में फेस अनलॉक और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। अब इनकी प्राइस देखते हैं।
मेरी प्राइस शुरू होती है 8 + 128 GB 26,999 rupees और 12 + 256 GB 28,999 rupees.
मेरी प्राइस शुरू होती है 8 plus 128 GB 26,999 rupees, 8 plus 256 GB 29,999 rupees, 12 plus 256 GB 42,999 rupees. Winner हूँ मैं।
चलो कोई बात नहीं, अगली बार आ जाना। Nothing phone 2 को लेकर देख लेते हैं कौन विनर होता है।
हाँ, और तुम भी आ जाना अपनी Nord 3 को लेकर, और आप सब लोग नोटिफिकेशन ऑन कर लेना।
हाँ ठीक है। और हाँ, आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर लो और ये हमारा अगला वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर लेना।